हेलो फ्रेंड्स, हमारे जो स्टूडेंट्स हैं जो tgt pgt की तैयारी में लगे हुए हैं, बहुत ज़्यादा टाइम पीरियड हो गया और ये न्यूज़ भी पुरानी है। और सिर्फ इसको यहाँ पर दिखाने का पर्पस हमारा यही है कि क्या कहा गया था कि अगस्त में आपके टीजीटी और पीजीटी की भर्ती प्रक्रिया शुरू हो जाएगी और साथ में ही जो पुलिस की हैं वो भी सब इंस्पेक्टर की भी भर्ती शुरू हो जाएँगी। देखो, पुलिस की और सब इंस्पेक्टर की जो भर्ती है वो तो स्टार्ट हो गई हैं, लेकिन वो रुकी किस वजह से? क्योंकि पेपर कैंसिल हो गया था उनका। कम से कम ये तो हुआ कि पेपर स्टार्ट हो चुके हैं, भाई पेपर तो लिए गए हैं, ये अलग है। और ये गवर्नमेंट का ही फॉल्ट है कि इस पेपर्स को आउट करवाने के पीछे आ, होते कौन हैं? इन्हीं के अपने चमचे होते हैं और कौन होता है? हमसे तो पेपर आउट होगा नहीं, जिनकी जितनी ऊपर तक पहुंच होती है वही होते हैं। तो हमें क्या अपना अधिकार है जो हमारा, उसको भी क्या हम नहीं पा सकते? हम कम से कम भी कितने साल हो गए जो टीचिंग लाइन में है भर्ती हुए, दो साल तो इस हमारी जो टेस्ट के जो फॉर्म है उसको हो गए। दो बार ये पहले भी री ओपन हो चुके हैं, री ऐड हो चुके हैं, बहुत सारे स्टूडेंट्स इसमें क्या है ऐड हो चुके हैं। एक वैकेंसी के ऊपर पता नहीं कितने स्टूडेंट्स बैठे हुए हैं। तो क्या ये गलत बात नहीं है? क्या इसके लिए हमें कुछ पहल नहीं करनी चाहिए? और आज का हमारा जो इस वीडियो को बनाने का मोटिव यही है कि अब क्या है, ये कह रहे हैं कि एचएसएससी से जो चेयरमैन है उन्होंने ये कहा है कि इसको दोबारा रीओपन करेंगे जनवरी में। क्या ये कोई तुक है, कोई बात है, इसका कोई मतलब बनता है कि भाई इतने टाइम हो गया, इसको पहले भी आप री ऐड हो चुके, री ऐड कर चुके हो, उसमें इतने सारे स्टूडेंट्स पहले ही ऐड हो चुके हों और दोबारा फिर ये कह रहे हैं कि इसमें री ऐड रीओपन होंगे क्योंकि जो एस्टेट हुआ था। अरे ऑलरेडी इसमें इतने स्टूडेंट्स हैं कि एक बार एक पोस्ट के ऊपर आपके बहुत सारे स्टूडेंट्स बैठे हो। आप लगातार सुन रहे हो, लगातार यूट्यूब पर आपका जो कनेक्शन है उसमें आप देख रहे हो कि कितने पीएचडी होल्डर्स सब्जी बेचने के लिए मजबूर हैं। जो हमारे htet क्वालिफाइड है, जिन्होंने तीन तीन चार चार बार htet JRF qualified किया है, वो भी जूस की रेहड़ी लगाने के लिए मजबूर है। तो क्या इन सब के लिए हम खुद भी तो जिम्मेवार हैं, हमें भी तो सबको, ये किसी एक की लड़ाई नहीं है, हम सब की लड़ाई है, हम सबको तो हम सबको इसकी लड़ाई लड़नी होगी। और एक पहल कर रहे हैं हम tgt pgt जो हमारे जो स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने फॉर्म भर रखा है, आपसे बाय रिक्वेस्ट है कि अपना इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, क्योंकि जितने ज़्यादा स्टूडेंट्स कनेक्ट होंगे, जितने ज़्यादा स्टूडेंट्स एकजुट होंगे इस पहल को लेकर, उतना ही शायद कुछ हमारी जो ये गवर्नमेंट है जो सोई हुई है इस पर इफेक्ट पड़े कि भाई बार बार रीओपन करने से, इतने पैसे इकट्ठे करने से सब आ, हमारे कितने फॉर्म पहले जमा हो चुके हैं और दोबारा फिर htet लिया जा रहा है, फिर उसके दोबारा फिर इसको रीओपन कर दिया जाए। क्या मतलब? जब तक एक भर्ती ना हो तब तक आप एस्टेट के निकालो ही ना। अब आपने लाइफ टाइम कर दिया, उसका बेनिफिट क्या हुआ? जब आप वैकेंसी नहीं ले रहे हो, भर्ती ही नहीं कर रहे हो, तो लाइफ टाइम क्या, आप कितना ही भी उसको क्या कर दो, कोई हर एक चीज़ की एक एज लिमिट होती है, हर एक हर एक चीज़ को एक सहने की क्षमता होती है और वो लिमिट क्रॉस होती जा रही है। ठीक है, जो हमारे स्टूडेंट्स इंटरेस्टेड हैं कि हाँ हम भी कुछ करने के लिए तैयार हैं, एकजुट होने के लिए तैयार हैं, तो ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए। और जो इकट्ठा होना जो चाहते हैं कि हाँ हम भी चाहते हैं कि भाई इसके ऊपर कुछ ना कुछ एक्शन लिया जाए, तो प्लीज़ कमेंट ज़रूर कीजिए, कमेंट करके बताइएगा और इसमें और ज़्यादा अपने फ्रेंड्स को इन्वॉल्व करने की कोशिश कीजिएगा। कुछ ना कुछ सभी मिलकर करेंगे तभी ये जो है भर्ती होगी। और ये एक के भले की बात नहीं है, ये सभी के लिए अच्छा है, क्योंकि जो हमारे बहुत सारे इंटेलिजेंट स्टूडेंट्स हैं, बहुत ही ज़्यादा जो इस सिचुएशन में हैं कि उन्हों उनको अपनी ये पढ़ाई छोड़कर कहीं और दूसरी लाइन में, दूसरे फील्ड में जो उनके जिसके वो लायक नहीं है वो काम करना पड़ रहा है। तो देखो ये तो अच्छी बात नहीं है, ठीक है। इससे क्या होगा, इससे तो इस लाइन से किसी से आप पूछ लो, टीचिंग लाइन से बिलीव बिल्कुल हटता जा रहा है। और हमारी सिर्फ यही कोशिश है कि ये जो एक परसेंट बिलीव है ये बना रहे, जो स्टूडेंट्स मेहनत कर रहे हैं, जिनको दो साल हो गए हैं और अब दोबारा ये बात सुनने में आ रही है कि भाई दोबारा रीओपन होंगे, तो देखो डीमोटिवेट कितने दिन तक स्टूडेंट्स मोटिवेट रहेगा, एक लिमिट होती है हर एक चीज़ की। तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और जितने ज़्यादा हो सके जुड़ने की कोशिश कीजिए और हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि कौन-कौन इंटरेस्टेड है इसके खिलाफ एक्शन लेने के लिए। So thank you for watching this video and please please share this video. Subscriber की ज़रूरत नहीं है, शेयर ज़रूर कीजिएगा ताकि इससे क्या है बहुत सारे जो स्टूडेंट्स हैं उनको मोटिवेशन मिले कि भाई कुछ तो होगा, ठीक है, कुछ एक्शन करेंगे तभी तो होगा। ये तो बिल्कुल भूल चुके हैं कि भाई ये भी वैकेंसी आपने निकाल ली थी, ये भी आपको इनका भी स्क्रीनिंग लेना है, अरे एक बार एस्टेट हो चुका है तो फिर स्क्रीनिंग लेने में क्या दिक्कत है। देखो आरोही के ऊपर एक्शन हुआ था तो आरोही का तुरंत रिजल्ट निकल के आया है और शायद ऐसा पॉसिबल है कि शायद लिस्ट भी जल्दी ही आउट हो जाएगी। तो हम चाहते हैं कि इसका भी जल्दी ही कुछ ना कुछ एक्शन लिया जाए ताकि इसके ऊपर भी गवर्नमेंट कुछ ना कुछ करे। तो हमारा तो यही सुझाव है कि ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स को जुड़िए और कुछ ना कुछ एक्शंस ज़रूर लेंगे। Thank you so much.